गुड मॉर्निंग। सक्सेस ग्रुप के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश के सभी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए बहुत अच्छी खबर है। उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष 2022 के लिए गवर्नमेंट हॉलीडे लिस्ट जारी कर दी है। तो चलिए बिना किसी देरी के देख लेते हैं कि वर्ष 2022 में कितने गवर्नमेंट हॉलीडेज़ हैं। जानकारी अपने साथियों को भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि ये जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप सभी के लिए फ़ायदे की है। तो ये खबर है लखनऊ से। राज्य सरकार के कर्मचारियों को वर्ष 2022 में छुट्टियों के मामले में कुछ राहत होगी। इस साल सात सार्वजनिक अवकाश शनिवार व रविवार को पड़ रहे हैं। वहीं अगले वर्ष पाँच छुट्टियाँ रविवार को पड़ेंगी, शनिवार को कोई अवकाश नहीं होगा। कहने का मतलब ये है 2021 में सात दिन जो है गवर्नमेंट हॉलीडेज़ जो वो सैटरडे संडे को पड़ रहे थे, जबकि 2022 में पाँच गवर्नमेंट हॉलीडेज़ जो हैं वो संडेज़ को पड़ेंगे और सैटरडेज़ को कोई हॉलीडे नहीं होगा। हालांकि दो अवकाश एक ही तारीख को पड़ने से कर्मचारियों को एक छुट्टी का नुकसान होगा। अगले साल होली और दीपावली के त्योहारों पर खूब छुट्टियां रहेंगी। सामान्य प्रशासन विभाग ने वर्ष 2022 में राज्य कर्मचारियों को मिलने वाले सार्वजनिक अवकाश, निर्बंधित अवकाश और कार्यकारी आदेशों के तहत घोषित किए जाने वाले अवकाश के बारे में शासनादेश जारी कर दिया है। सचिवालय समेत सप्ताह में पाँच कार्य दिवसों वाले कार्यालयों में होली पर 17 से 20 मार्च तक चार दिनों का अवकाश मिलेगा। 17 मार्च से 20 मार्च तक। 17 मार्च को गुरुवार को होलिका दहन, शुक्रवार 18 मार्च को होली की छुट्टी होगी। 19 व 20 मार्च को शनिवार व रविवार होने के कारण इन कार्यालयों में साप्ताहिक बंदी होगी। और ऐसे ही अगले वर्ष दीपावली का त्यौहार 24 अक्टूबर यानी सोमवार को होगा। पाँच दिवसीय कार्यालयों में 22 व 23 अक्टूबर को शनिवार रविवार की साप्ताहिक बंदी होगी। 26 अक्टूबर को गोवर्धन पूजा, 27 को भैया दूज का अवकाश होगा। यदि कर्मचारी 25 अक्टूबर को एक दिन की छुट्टी ले लें तो पाँच दिवसीय कार्यालयों के कार्मिकों को छः दिनों और छः दिवसीय कार्यालय के कर्मचारियों को पाँच दिनों का अवकाश मिल जाएगा।
और इसके अलावा गुड फ्राइडे और रक्षाबंधन के अवकाश शुक्रवार को और बुद्ध पूर्णिमा व स्वतंत्रता दिवस के अवकाश सोमवार को पड़ने के कारण पाँच दिनी कार्यालय के कार्मिकों को इन मौक़ों पर तीन दिन की छुट्टी मिलेगी। और पाँच अवकाश हैं जो कि रविवार को पड़ रहे हैं। दस अप्रैल रामनवमी, दस जुलाई बकरीद, दो अक्टूबर महात्मा गांधी जयंती, नौ अक्टूबर ईद मिलाद बारह वफ़ात और क्रिसमस डे की छुट्टियाँ रविवार को होंगी। इस साल जहाँ चार छुट्टियाँ रविवार और तीन शनिवार को पड़ रही हैं, वहीं 2022 में शनिवार को कोई अवकाश नहीं है। केवल एक छुट्टी का नुकसान हो रहा है। अगले साल डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जन्म दिवस, महावीर जयंती का अवकाश एक ही दिन यानी 14 अप्रैल को होगा। इस लिहाज से राज्य कर्मचारियों को एक दिन की छुट्टी का नुकसान होगा। अब आइए देख लेते हैं पूरी लिस्ट। तो ये है शासनादेश जो 20 अक्टूबर 2021 को जारी किया गया है। निम्नलिखित सूची में विनिर्दिष्ट पर्व त्यौहार, राष्ट्रीय पर्व, महापुरुषों की जन्मतिथियों को समस्त उत्तर प्रदेश में श्री राज्यपाल सार्वजनिक अवकाश घोषित करते हैं। यदि कोई पर्व त्यौहार, राष्ट्रीय पर्व एवं महापुरुषों की जन्मतिथि एक साथ एक तिथि को घटित होते हैं तो ऐसी दशा में पृथक दिवस में सार्वजनिक अवकाश घोषित नहीं किया जाएगा। कहने का अर्थ ये है कि अगर दो छुट्टियाँ एक ही दिन पड़ रही हैं तो उसके लिए कोई अलग से छुट्टी नहीं दी जाएगी, दोनों एक ही दिन मानी जाएंगी। तो वर्ष 2022 के लिए सार्वजनिक अवकाश की ये लिस्ट है। गणतंत्र दिवस 26 जनवरी, मोहम्मद हजरत अली जन्म दिवस 15 फरवरी, महाशिवरात्रि 1 मार्च, होलिका दहन 17 मार्च, होली 18 मार्च, रामनवमी 10 अप्रैल, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म दिवस और महावीर जयंती ये 14 अप्रैल, गुड फ्राइडे 15 अप्रैल, ईद उल फितर 3 मई 2022। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। बुद्ध पूर्णिमा 16 मई 2022, ईद उल जुहा बकरीद 10 जुलाई 2022, मुहर्रम 9 अगस्त 2022, रक्षाबंधन 12 अगस्त 2022, स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त 2022, जन्माष्टमी 18 अगस्त 2022, महात्मा गांधी जयंती 2 अक्टूबर 2022, दशहरा 4 अक्टूबर 2022, दशहरा विजयदशमी पाँच अक्टूबर 2022 और बारह वफात नौ अक्टूबर 2022, दीपावली 24 अक्टूबर 2022। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको जो है जानने में सुविधा रहे दिन किस दिन ये छुट्टियां पड़ रही हैं और किन डेट्स को पड़ रही हैं। इसके बाद गोवर्धन पूजा 26 अक्टूबर, भैया दूज 27 अक्टूबर, कार्तिक पूर्णिमा और गुरु नानक जयंती नौ आठ नवंबर और क्रिसमस डे 25 दिसंबर, ये छुट्टियां हैं। इसके बाद निर्बंधित अवकाश हैं। नववर्ष दिवस एक जनवरी को ले सकते हैं आप, मकर संक्रांति चौदह जनवरी, जननायक कर्पूरी ठाकुर जन्मदिवस चौबीस जनवरी, गरीब नवाज उर्स सत्ताईस जनवरी, बसंत पंचमी पाँच फरवरी, संत रविदास जयंती सोलह फरवरी, शब बारात या होली उन्नीस मार्च, चेटीचंद दो अप्रैल, महर्षि कश्यप जयंती छः पाँच अप्रैल, ईस्टर सैटरडे सोलह अप्रैल, चंद्रशेखर जयंती सत्रह अप्रैल, ईस्टर मंडे अठारह अप्रैल, अलविदा रमज़ान उनतीस अप्रैल, परशुराम जयंती तीन मई, ईद उल फितर चार मई, राणा प्रताप जयंती नौ मई, ईद उल ज़हा बकरीद ग्यारह जुलाई, मुहर्रम दस अगस्त, अनंत चतुर्दशी नौ सितंबर, विश्वकर्मा पूजा सत्रह सितंबर, महासेन महाराज अग्रसेन जयंती छब्बीस सितंबर और दशहरा तीन अक्टूबर। इसके बाद महर्षि वाल्मीकि जयंती नौ अक्टूबर, नरक चतुर्दशी तेईस अक्टूबर, छठ पूजा तीस अक्टूबर, सरदार वल्लभ भाई पटेल जयंती इकतीस अक्टूबर, ऊदा देवी शहीद दिवस सोलह नवंबर, चौधरी चरण सिंह जन्म दिवस तेईस दिसंबर, क्रिसमस ईव चौबीस दिसंबर। ये रिस्ट्रिक्टेड हॉलीडेज हैं, इनमें से कोई भी आप दो ले सकते हैं। और इसके बाद बैंकों की वार्षिक लेखाबंदी है और कार्यकारी आदेशों के तहत भी अवकाश हैं तीन। गुरु गोविंद सिंह जयंती नौ जनवरी, गुरु तेग बहादुर शहीद दिवस चौदह चौबीस नवंबर और गुरु गोविंद सिंह जयंती उनतीस दिसंबर। तो ये पूरी हॉलीडे लिस्ट है स्टेट गवर्नमेंट की, उत्तर प्रदेश की। ये अपने साथियों को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। Okay, thank you.